नमस्कार, India News देख रहे हैं आप, मैं गरिमा श्रीवास्तव आपके साथ। पाकिस्तान में इन दिनों कुछ भी ठीक नहीं चल रहा। इमरान खान को लेकर अवाम सड़कों पर आ गई है। इसके बाद इमरान खान को सुप्रीम कोर्ट की तरफ से राहत मिली। पाकिस्तान में पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद से देश में तनाव का माहौल बना हुआ था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी कि पीटीआई के प्रमुख इमरान खान की जमानत के बाद सेना ने बयान जारी कर मार्शल लॉ को लेकर बयान दिया। जियो न्यूज के हवाले से ये बात भी सामने आई कि पाकिस्तान सेना ने बयान में कहा कि देश में मार्शल लॉ नहीं लगाया गया है। इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशंस के महानिदेशक मेजर जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने देश में मार्शल लॉ लगाने के आरोपों को खारिज किया है। उन्होंने कहा कि मैं साफ कर देना चाहता हूं कि सेना प्रमुख और सेना दिल से लोकतंत्र का समर्थन करता है। मार्शल लॉ लगाने की ना तो कोई स्थिति है और न ही सवाल पैदा होता है। दरअसल इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद राजनीतिक माहौल पूरी तरह गरमाया हुआ था। इस दौरान सेना के प्रतिष्ठानों को भी निशाने पर लिया गया, जिसके बाद अब अहमद शरीफ ने यह बयान दिया है। उन्होंने खुले शब्दों में कहा कि सेना प्रमुख लोकतंत्र में विश्वास रखते हैं और आगे भी स्थिति पहले की तरह बनी रहेगी। बात यह सामने आई थी कि इमरान खान के समर्थकों पर गोलियां चलाने से इनकार करने पर सेना के कई ब्रिगेडियर, कर्नल और मेजर स्तर के अधिकारियों को बर्खास्त कर दिया गया था। इमरान खान ने जमानत मिलने के बाद एक बयान जारी कर सेना प्रमुख पर कड़ा हमला बोलते हुए कहा था कि ये देश को बर्बाद कर सकते हैं, जितना ये हमारे देश को नुकसान पहुंचा सकते हैं उतना हमारे दुश्मनों ने नहीं पहुंचाया। पाकिस्तान में सब चीजों की किल्लत चल ही रही थी कि इन सबके बीच इमरान खान को लेकर विवाद बन गया और स्थिति और भी ज्यादा बिगड़ गई। पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान से जुड़ी हर ताजा अपडेट्स, हर लेटेस्ट जानकारियां आप सभी तक पहुंचाएंगे। बने रहिए India News के साथ। धन्यवाद।